दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो पशुओं को घाव हो जाता है, सूजन हो जाता है या चोट लग जाता है तो कैसे उसका दवाई बनाना है या थनैला रोग हो जाता है। तो इसमें एलोवेरा का एक महत्वपूर्ण रोल है। तो एलोवेरा हम काटेंगे, ऐसा ऐसा पाँच सात डंगी काटो और काटो, और इन सब डंगी को ले जाएँगे अभी हम और इसके कांटे को इससे अलग करेंगे। और कांटे को अलग करने के बाद हम इसमें और भी प्रोसेस करने वाले हैं, तो आप लोग देखते रहें। अभी देखिए तीन एक काटा है, तीन डंगी काटा है, अभी और काट रहा है। तो अभी देखिए चौथी काटा है, तो बड़ा बड़ा जो है उसको काटो, और ये पांच डंगी काट दिया। तो इसका हम जो पेस्ट बनाने वाले हैं, इसी पेस्ट से हम इलाज करेंगे उस बच्चे का जिसको घाव हो गया है। तो जो सूजन है या दर्द है वो सब बिल्कुल जो है ख़त्म हो जाएगा। तो जो जितने जो एलोवेरा का अब इसका कांटा इससे हम अलग करेंगे इसके ले जाने के बाद। तो एक दो और काट लो, ये काट लो जो ख़राब हो रहा है। तो ये हो गया। और एलोवेरा का देख सकते हैं आप, ये बहुत ही अच्छा पेड़ यहाँ पे है, यहाँ पे लगा रखा है इन्होंने। तो चलो, तो इतना पेड़ जो है अब इसका जो हम पत्ता निकाल चुके हैं, आप देख सकते हैं इसमें कांटे होते हैं, उसको हम अलग करेंगे। तो चलते हैं आगे प्रोसेस के लिए। तो अभी आप देख सकते हैं हम लोग कांटे को निकाल रहे हैं एलोवेरा से, और फिर इसके बाद इसके अगले प्रोसेस में इसको शामिल करेंगे। और कैसे हम एक पेस्ट का रूप देंगे जो गाय के किसी भी प्रकार का सूजन है, घाव है अथवा दर्द है, तो उसको ये ठीक कर देगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एलोवेरा लिया है, एलोवेरा है और हर जगह मिल जाता है गांव घर में। और ये हल्दी है और ये चूना, चूना आप जानते होंगे। तो अब क्या करना है, इनका हम मिश्रण बनाएंगे इस मिक्सी के जार में, और बना करके जो पेस्ट तैयार करेंगे उसी पेस्ट को हम पशु के जो घाव है या जो सूजे हुए स्थान पर हम लगाएंगे। इसका मिश्रण बनाएंगे। इन मिश्रण में हम एलोवेरा को टुकड़े में काटो, छोटा-छोटा इसमें डालो। अरे बड़ा बड़ा इतना बड़ा टुकड़ा काटो और काट के डालो। और इस मिश्रण को अब हम तैयार करेंगे। तो अभी इस मिश्रण को बनाने के लिए हम एलोवेरा को काट रहे हैं। इसको मिक्सी में डालते जाओ, इसमें डालते जाएगा।
पापा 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 ये तोड़ रहा।
अभी हम एलोवेरा मिक्सी के अंदर डाल चुके हैं जार में, और इसमें अब हम इसके अंदर हल्दी डालेंगे। ये देख सकते हैं हमको 50 ग्राम हल्दी इसके अंदर डालना है। ये 25 ग्राम और ये हो गया 25 ग्राम। ये 50 ग्राम जो हल्दी हम डाल दिए हैं ये, और इसके बाद इसमें 15 से 20 ग्राम चूना डालना है। तो चूना जो है 15 ग्राम हम डाल रहे हैं, ये देख सकते हैं, ये चूना हो गया, थोड़ा गीला चूना था। तो 15 ग्राम से 20 ग्राम हमने इसमें चूना डाल चुके हैं। और अब आगे इसको हम मिक्सी में जो है इसको ग्राइंड करेंगे तो ये मिश्रण अब रेडी तैयार हो जाएगा लगाने के लिए। दोस्तों, इस मिश्रण को हम जार में डाल चुके हैं। अब हम पेस्ट बनाने के लिए तैयार हैं। और आप देख सकते हैं हमारे पास ढक्कन थोड़ा टूट गया है मिक्सी का, तो हम इसको मिश्रण को अभी इसके ढक करके अब बनाएंगे। अभी हम इस मिश्रण को इसमें ग्राइंड कर रहे हैं और देख सकते हैं अभी ये बन के मिश्रण पेस्ट तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों, ये मिश्रण बन के तैयार हो चुका है। इसमें एलोवेरा, हल्दी और चूना तीनों जो पेस्ट हमने बनाया जो आपको दिखाए थे, ये मिश्रण जो है अभी हम गाय के जो बच्चा है उसका पैर में जो सूजन है उस पर लगाएंगे और एक उपयोग और करेंगे इसके साथ, वो आपको हम दिखाने वाले हैं। तो चलते हैं अब उधर गाय के पास। तो ये रेड़ का पत्ता है, हम लोग इसे देसी रेड़ बोलते हैं। रेड़ मतलब इसके तेल का तेल भी उपयोग किया जाता है। इसका कुछ बीज होता है बड़ा होने पर, आ, इसका ऑयल निकलता है। अब इसको क्या करेंगे, एक बड़ा वाला पत्ता दो लो और इन पत्तों को हम आग पर सेकेंगे तेल लगाकर। तेल चाहिए हमें तिल का या सरसों का या नारियल का। देख सकते हैं अभी हम लोग जा रहे हैं, ये मिश्रण तैयार है, ये रेड़ का पत्ता है। अब इस पर उस मिश्रण को लगाएंगे। रेड़ के पत्ते को सेकना पड़ेगा आग पर तेल लगा के और फिर उसके ऊपर बांधना है। तो चलते हैं गाय के पास। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं इसके पैर में सूजन बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे सूजन हो गया है, चोट है, दर्द है और इसको दिखाई दे रहा है अभी क्लियर। अब हम इसके ऊपर, ये हमारा बच्चा है गाय का और कितना सुंदर है, क्यूट है। तो अभी हम इस पे दवाई बनाने, ये देख सकते हैं इन बच्चों का कमाल। इन्होंने देखिए फटाफट पोरा ले आया आग लहराने के लिए। अभी इसमें आग लहरा दिए। इस तेल को लगाओ इस पे। तो ये रेड़ के पत्ते के ऊपर जो ऐसे तेल हम डाले हैं इसको लगाना पड़ेगा चौतरफ, चौतरफ इसको लगाओ फटाफट। अभी आग भी लहरने वाला है और इधर देखिए पेस्ट रेडी है। तो रेड़ के पत्ते के ऊपर जो तेल लगाने से क्या फ़ायदा मिलेगा और इसको आग के ऊपर डालने से वो अभी बताएंगे। इससे जो है सूजन, सूजन और ये जो है दर्द को हरने में बहुत ही कारगर होता है। तो स्वेलिंग ये कम कर सकता है और ये हमारे प्राकृतिक उपचार है जो आप लोग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए रेड़ के पत्ते को हमने आग के ऊपर डाल दिया है। अब ये थोड़ा सा जैसे ही हीट हो जाएगा तो ये पत्ता इसने डाला है तो थोड़ा सा इसको वो करना है, हीट करना है। ज़्यादा हीट करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा इसको जो है तेल जो है रेड़ के पत्ते के अंदर खींचना चाहिए ऑयल। और अभी आप देख रहे हैं तो ये रेडी हो गया है। अब, अब जो है इस पे हम लगाएंगे और देखिए हो चुका है।
तो इन बच्चे तो अभी हमने पेस्ट इस पे डाल दिया है, गर्म किया है और ये जो इसका पत्ता था रेड का, उस पर पेस्ट को हम फैलाएँगे चौ तरफ़, इसको चौ तरफ़ फैला दो। और जो घाव है, जो बच्चे के पैर में जो सूजन है, जो चोट लगा है, उसके ऊपर हम इसे लगाएँगे। ये बहुत ही कारगर इलाज है, आप लोग भी अपना सकते हैं। बड़े से बड़े चोट और दर्द को ये ख़त्म कर सकता है। तो ये रेडी हालत में हो गया है। अब हम पट्टी बांधने की तैयारी कर लेप ऐलोवेरा, हल्दी और चूना का देख सकते हैं, ये लगा रहे हैं।
तू छोड़
और ये इसके सारे दर्द को, सूजन को और जो कीड़ा है उसको ठीक कर देगा।
तो छोड़ मैं पकड़ा हुआ
तो अथी लाओ बाबू, कपड़ा लाओ, लाओ कपड़ा लगाओ ना, तुम जैसे फोल्ड करके हम रखे थे, तो क्या किया, छोड़ना रे, तू कल ऐसे तान रहा है, हम ना मुन्ना ऐसा लाओ एक सेकेंड, पेस्ट को इधर लाओ। और देख सकते हैं इन बच्चों के साथ हम इसका इलाज कर रहे हैं। इन बच्चों ने भी काफ़ी योगदान दिया है और इस इलाज में,
दबा दूँगा अगर इसने आगे बढ़े तो। दर्द और होगा।
क्योंकि
की पूरा का साले।
हमें सहयोग चाहिए था और इन बच्चों ने सहयोग दिया है इस इलाज को सफल बनाने के लिए। और इसके जो है घाव है, अभी ये घाव हम इस पर जो ये बांध दिए हैं लेप, ये इसका जो है 80 परसेंट इन्फेक्शन को ख़त्म कर देगा।
हाथ पे लैटरिन के कर दे खत्म।
और इसके पैर को बिल्कुल सर्जरी कर दिया है एक तरह से, इसके अंदर थोड़ा रिम हो गया था। तो ये देख सकते हैं हम इसका पूरा कर दिया है इलाज। अब ये अगर 24 घंटा रहता है तो ये ठीक हो जाएगा। साथ में हम नेचुरल कंपनी का जो स्प्रे आता है आ, उसको हम इस पर मारेंगे, जिससे बिल्कुल घाव ठीक हो जाएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। पकड़ो।
हम्म।
नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज एक बच्चे का जो उपचार कर रहे हैं, इसको घाव हो गया है। तो जो टॉपी की और नेचुरल कंपनी का जो स्प्रे आता है, कई किसी भी प्रकार के घाव हो गया है, कीड़ा हो गया है, उसमें इस स्प्रे बहुत ही शानदार तरीके से काम करता है। आप देख सकते हैं, ये देखिए इस बच्चे को पैर में दिखाना लाओ, हाँ आओ ना, आओ ना। पैर में जख्म है, एगो छेद हो गई पैरवा में। इस पर हम इसको ऐसे मारते हैं, वो छेदवे पर मारब, बलवा काटल है, दो दिन मारब ठीक होते। हाँ
छोड़ दें अब छोड़ दो।
इसके अंदर घुसना चाहिए। तो इस पर हमने दवाई मार दिया है। ये दवाई बहुत ही ऑर्गेनिक चीज़ों से बना हुआ है, जो हर एक तरह के घाव और कीड़ा या किसी भी प्रकार की उसमें ये ठीक कर देता है। आप देख लीजिए, इसको दिखाओ, ये टोपी की ओर है। इसका इस्तेमाल करके किसी भी प्रकार के घाव है, कोई कीड़ा पड़ गया है, सब घाव को ये ठीक करने में सक्षम है। तो ये कोई भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा, आसानी से ख़रीद के आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये बच्चा था, इसके पैर में घाव हो गया था, ये हम दूसरी बार मार रहे हैं। ये कल मारने, कल तक मारने से जो सूजन वूजन है या जो रीम है वो सब निकल के कीड़ा पड़ गया है। सभी प्रकार के जो घाव में ये एकदम रामबाण काम करता है, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप जो है कई तरह के गाय का या किसी बच्चे का जो घाव है उसको आप ख़त्म या सुखा सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। तो इसका नाभि में भी घाव हो गया था, यही दवाई का इस्तेमाल किए थे, बिल्कुल ठीक हो गया था। एक और गाय थी, उसका कीड़ा पड़ गया था, तो इसी का इस्तेमाल करके हमने ठीक किया है। तो आप भी इसका इस्तेमाल करें और गाय भैंस को घाव से बचाएं। तो बहुत बहुत धन्यवाद।